Good morning dear student, today is our Hindi class. आज हम पढ़ेंगे आपकी हिंदी व्याकरण की बुक से page number three, lesson number first, भाषा एवं वर्ण। भाषा एवं वर्ण। पहले हम पढ़ेंगे भाषा के बारे में। भाषा क्या होता है? भाषा क्या होता है बच्चों? जिसके द्वारा हम अपने मन के विचार या तो बोलकर या फिर लिखकर बताते हैं या फिर प्रकट करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? भाषा। भाषा हम जब अपनी बात किसी को बतानी होती है, सुननी होती है या समझनी होती है तो हम भाषा का प्रयोग करते हैं। वह चाहे बोलना हो और चाहे लिखना हो, भाषा दोनों में काम आती है। भाषा दो प्रकार की होती है, पहली होती है मौखिक भाषा, दूसरी होती है लिखित भाषा। मौखिक भाषा क्या होती है बच्चों? जो मुख के द्वारा बोलकर कानों से सुनी जाती है, उस भाषा को अपन क्या कहते हैं? मौखिक भाषा। कौन सी भाषा? जो मुख के द्वारा बोलकर और कानों से सुनी जाती है, उसे मौखिक भाषा। ठीक इसी प्रकार लिखित भाषा, जो कुछ लिखा जाता है इस रूप को, इस भाषा के रूप को लिखित भाषा कहते हैं। इसी प्रकार भाषा वह साधन है जिन, जिसके द्वारा हम अपने विचार को बोलकर या प्रकट कर, किसी को बोलकर या लिखकर किसी के सामने प्रकट करते हैं, उसे हम भाषा कहते हैं। तो भाषा आज हमने पढ़ा भाषा। तो भाषा क्या होता है बच्चों? जिसके द्वारा अपने विचार, मन के विचार जो होते हैं अपन किसी के सामने बोलकर या लिखकर प्रस्तुत करते हैं, उसे हम भाषा कहते हैं। भाषा दो प्रकार की होती है, एक होती है मौखिक भाषा, दूसरी होती है लिखित भाषा। मौखिक भाषा मुख से बोलकर कानों से सुनी जाती है, वह मौखिक भाषा। लिखित भाषा जो लिखकर बताई जाती है, वह लिखित भाषा। इसी प्रकार व्याकरण किसी भाषा को शुद्ध रूप में बोलने या बोलने का ज्ञान कराने वाले नियमों को व्याकरण कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? जिस किसी भाषा के शुद्ध रूप में लिखने या बोलने का ज्ञान कराने वाले नियमों को व्याकरण कहते हैं। भाषा की ध्वनि आपकी पुस्तक किस चीज़ से बनी है? कागज से। इसी प्रकार भाषा ध्वनियों से बनती है। इसी तरह इस लड़की का नाम करुणा है। मैंने पूछा, करुणा तुम्हारे हाथ में क्या है? उसने उत्तर दिया, कमल। तो यह ध्वनि और किसी नाम का बोध हो रहा है, तो इसमें कमल, आइए हम कमल सब बनाने वाली ध्वनियों का पता चलाते हैं। ध्वनि मतलब आवाज। तो ये जैसे वर्ड जोड़ा है, क प्लस अ, क बन गया, म प्लस अ म, ल प्लस अ ल, पूरा बना है, क्या वर्ड बना ये? कमल। तो यहाँ पे पढ़ा हमने भाषा और भाषा की ध्वनि। तो ठीक इसी प्रकार नेक्स्ट आगे का पेज हम देखेंगे। नीचे दिए गए चित्र शब्दों को ध्यान से पूर्वक ध्यान से पढ़ के समझना है। और भी वर्ड्स बने हुए जो इसकी शब्द दिए हुए हैं और पिक्चर्स भी दी हुई है और ध्वनियाँ भी दी हुई है। माला, शेर, गमला, लड़की, तो इनको वर्णों के ध्वनियाँ दी हुई है, तो इसको आपको देखना है इसमें।
ये सभी ध्वनियों के मेल से बने हैं। इन ध्वनियों के और टुकड़े भी नहीं किए जा सकते। ये सबसे छोटी ध्वनियाँ हैं। तो आज का चैप्टर था अपना भाषा एवं वर्ण। तो अभी हम वर्ण के बारे में पढ़ेंगे। परिभाषा देखो वर्ण की, वह ध्वनि जिसके और टुकड़े न हो सके उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? वर्ण कहते हैं। भाषा वर्णों से बनती है। किससे बनती है बच्चों? वर्णों से। हिंदी के वर्णों का उचित क्रम हिंदी की वर्णमाला कहा जाता है। वर्णमाला कौन सी होती है बच्चों? आप सबने पढ़ी है, इससे पहले भी पढ़ चुके हो आप। आज हम फिर से रिवाइज करेंगे। तो देखिए, स्वर और व्यंजन, उसका हम वर्णमाला कहते हैं। हिंदी वर्णमाला में छियालीस वर्ण माने जाते हैं और हिंदी वर्णमाला के दो भाग है, स्वर और व्यंजन। स्वर है ये अ, आ, इ, ई, उ उ, री, ए, आई, ओ, औ, कुल ग्यारह स्वर ग्यारह और व्यंजन यहाँ पे है क, ख, ग घ, ड, च छ ज झ न, ट ठ ड ढ न, त थ द ध न, प फ ब भ म, य र ल व, श श श ह, क्षत्र ज्ञ, ड और ड। कुल कितने यहाँ पे ये? पैंतीस और यहाँ पे ग्यारह, टोटल कितने हो गए? छियालीस। तो वर्णमाला में छियालीस वर्ण है। तो वर्णमाला में भी आगे स्वर और व्यंजन। स्वर कौन से होते हैं बच्चों? स्वर जिनको, जिन वर्ण को बोलते समय हमें अन्य वर्ण की सहायता न लेनी पड़ती है वह स्वर कहलाते हैं। हिंदी में ग्यारह स्वर है, अभी अपने पढ़े, फिर से बताती हूँ मैं आपको। अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ तथा औ। व्यंजन जिन वर्णों को बोलते समय स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है उन्हें हम व्यंजन कहते हैं। इनकी संख्या पैंतीस है। हिंदी के समस्त व्यंजन इस प्रकार है। वर्ण का नाम है, ये व्यंजन वर्ण है। क वर्ग से क ख ग घ ड, छ वर्ग से छ छ ज झ न, ट वर्ग से ट ठ ड ढ न, त वर्ग से त थ द ध न, प वर्ग से प फ ब भ म, बाकी य र ल व श श श ह और ड और ड। इनके अतिरिक्त निम्नलिखित संयुक्त व्यंजन होते हैं क्ष, त्र, ज्ञ और श्र। ये दो दो व्यंजनों को जोड़कर बने हैं। श किससे बनता है? क प्लस श, श, क्षमा, यक्ष, रक्षा। ज्ञ ज प्लस न, यज्ञ, ज्ञात, ज्ञान। त्र किससे बनता है? त प्लस र, त्र, पत्र, पुत्र, सत्र, मात्र। श्र, श्र, स प्लस र, श्र, श्रम, श्रमिक, श्राप। ड और ड वन शब्द के आरंभ में नहीं आते। अ और अहं को अयोगवाह कहा जाता है। इससे हमने पढ़ा आज वर्ण भाषा। भाषा क्या होती है? जिसके द्वारा हम अपने विचारों को बोलकर या लिखकर प्रकट करते हैं उसे हम भाषा कहते हैं। और वर्ण किसे कहते हैं? वह ध्वनि जिसके और टुकड़े न हो सके उसे हम वर्ण कहते हैं। और वर्णमाला हिंदी में कितने वर्ण, हिंदी वर्णमाला में कुल कितने कुल कितने सब वर्ण है? छियालीस। तो वह भी मैंने आपको पढ़ के बता दी। अभी हम पढ़ेंगे अनुस्वार और अनुनासिक। ये आप हिंदी की किताब में पढ़ चुके हैं, फिर से आप रिवाइज कर दीजिए एक बार। अनुस्वार, बंदर, मंदिर, कंगा, हंस।
अनुस्वार अनुस्वार क्या होता है बच्चों? जिन वर्णों पर बिंदु लगा है, उनका उच्चारण करते समय हम नाक से हवा बाहर निकालते हैं, बिंदु को अनुस्वार कहते हैं। बिंदु को अनुस्वार कहते हैं, जिसका उच्चारण हम, जिसको बोलते समय हम हवा नाक से बाहर निकालते हैं, उसे हम अनुस्वार कहते हैं। एक जो बिंदी लगी है, ये बिंदी वाले जो सब अपने पढ़े थे, कंगा, बंदर, ये सब अनुस्वार वाले शब्द है, जिसको अपन जो डॉट होता है उसको अपन अनुस्वार कहते हैं। जिन वर्णों पर चंद्र बिंदु लगा रहता है उसका उच्चारण हवा, नाक और मुंह दोनों से बाहर निकलती है, उसे चंद्र बिंदु को अनुनासिक कहते हैं। चंद्र बिंदु भी बोल सकते हैं और अनुनासिक भी बोल सकते हैं। तो ठीक इसी प्रकार कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। वर्ण के आगे लगने वाले बिंदु, दो जो ये बिंदु है उसको विसर्ग कोलोन कहते कहलाते हैं, जैसे प्रायः, प्रातः, अंतः, स्नेह, पुनः। जिन वर्णों से शब्द बनता है वही उसकी वर्तनी होती है, जैसे धर्म शब्द की वर्तनी the plus a plus र प्लस म प्लस अ, धर्म। कमल की वर्तनी क प्लस अ प्लस म प्लस अ प्लस ल प्लस अ, कमल। व्यंजन के साथ र अनेक रूपों में जुड़ता है, जैसे कर्म, कर्म, ट्रक आदि। इसी प्रकार लिपि, स्क्रिप्ट, हम जो कुछ भी बोलते हैं वे ध्वनियाँ होती है। ध्वनियों को लिखने के लिए प्रत्येक भाषा में चिन्ह तय हैं, इन्हें चिन्हों को लिपि कहते हैं। ध्वनियों के साथ जो हम लिख, जिस समय हम लिखते हैं तो लिखने के लिए प्रत्येक भाषा में हमें कोई ना कोई चिन्ह जरूर होता है, निशान जरूर होता है। उन चिन्हों को हम क्या कहते हैं? लिपि कहते हैं। जिन वर्ण संकेतों में किसी भी भाषा को लिखा जाता है उस भाषा की लिपि कहलाती है। हिंदी भाषा की देवनागरी लिपि में लिखा जाता है। तो इसी प्रकार आज का अपने टॉपिक था वर्ण एवं भाषा। भाषा तो अपन को मैं आपको बता ही चुकी हूँ। भाषा क्या होती है बच्चों? जो अपने मन के विचार होते हैं उसको बोलकर या लिखकर हम किसी के सामने प्रकट करते हैं उसे भाषा कहते हैं। वर्ण ध्वनि की सबसे छोटी इकाई जिसके और टुकड़े ना हो सके उसे वर्ण कहते हैं। तो आज हमने पढ़ा भाषा एवं वर्ण। तो इस चैप्टर को आप अच्छे से समझना और कुछ भी डाउट है तो आपको मुझसे पूछना है। आज का ये फर्स्ट चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया है। इसकी क्वेश्चन आंसर है जो मैं आपको सेलेक्ट करके करवाऊंगी और जो इसकी बुक्स में जो फिल करने वाले हैं वो बुक्स में करके बता दूंगी और जो क्वेश्चन आंसर है वो आपको नोटबुक के अंदर लिखना है और इस चैप्टर को अच्छे से समझना है और कुछ भी डाउट है तो आपको मुझे पूछना है। धन्यवाद।